उत्तर प्रदेश में मुफ्त समाधान योजना यानी ओटीएस स्कीम को 16 दिन के लिए आगे बढ़ा दिया गया है। Anaadi TV से खास बातचीत में ऊर्जा मंत्री एके शर्मा ने बताया, अभी गन्ने की खेती का समय चल रहा है और बहुत से जनप्रतिनिधियों से फीडबैक मिला है, जिसके बाद ओटीएस स्कीम आगे बढ़ाने का फैसला लिया गया। 31 दिसंबर तक 47 लाख से ज्यादा लोग इस स्कीम का लाभ ले चुके हैं और 5150 करोड़ रुपए राजस्व की प्राप्ति हो चुकी है, जबकि 1731 करोड़ रुपए उपभोक्ताओं को छूट मिली है।
हमारे साथ ऊर्जा मंत्री एके शर्मा जी हैं, आइए उनसे बात करते हैं। सर, ओटीएस को लेकर थोड़ा टाइम उसका बढ़ाया गया है, क्या है सर पूरा जनता को क्या और क्या क्या चीज़ें मिलेंगी?
विद्युत उपभोक्ताओं के मदद के लिए उनके जो पुराने मामले लटके पड़े थे, इन सारे मामलों के निपटार के लिए हमने 8 नवंबर से 31 दिसंबर तक की एक एक मुफ्त समाधान योजना मतलब कि ओटीएस चलाई थी, जिसके बहुत ही अच्छे परिणाम आए हैं। कल रात 31 दिसंबर को जो भीड़ हमारे केंद्रों पर लगी थी, उसे देखते हुए हमें लगा कि इसे थोड़ा और इस योजना में समय देना उचित होगा और इस दृष्टि से हमने उसे 16 दिन के लिए और बढ़ाया है। कल रात का जो अनुभव था उसमें ये भी अनुभव आया कि किसानों की जो गन्ने का सीजन है वो वो चल रहा है, पैसा आ रहा है उनके पास, तो वो जमा करने की स्थिति में अब आएंगे। उस दृष्टि से भी इसे बढ़ाया गया है। अभी तक की जो कल तक की जो इस योजना के अंदर जो परफॉर्मेंस रही है बहुत अच्छी रही है। सैंतालीस लाख से ऊपर लोगों ने इसका लाभ लिया है। लगभग इक्यावन सौ पचास करोड़ रुपए हमारे विभाग को राजस्व प्राप्त हुआ है और सत्रह सौ इकतीस करोड़ से ज़्यादा रुपए का लाभ उपभोक्ताओं को छूट मिली है। तो इस प्रकार हर तरह के उपभोक्ता के लिए एक बहुत ही आकर्षक योजना रही है, चाहे वो घरेलू उपभोक्ता हो, चाहे किसान हो, चाहे ऐसे लोग हों जिनके ऊपर आपराधिक मामले दर्ज हुए थे, ऐसे भी लाखों लोगों ने इस योजना का लाभ लिया है। सभी प्रकार के लोगों के लिए अच्छी योजना रही है। अब जो लोग वंचित रह गए हैं, जो बचे हुए हैं, जिन्होंने अभी तक लाभ नहीं लिया है, उनके लिए हमने एक अंतिम अवसर दिया है और सबसे मैं अपील करता हूं कि इस योजना का अवश्य लाभ ले लें।
ये थे एके शर्मा ऊर्जा मंत्री। इनका साफ तौर पर कहना है कि जिस तरह से जो जनता है उनको 31 दिसंबर तक भीड़ देखी, उसके बाद से उन्होंने 16 जनवरी तक ओटीएस का टाइम बढ़ा दिया है, जिससे जो जनता परेशान हो रही थी अब उनको समय मिल गया है, वो अब अपना जो बिजली बकाया है वो भी बढ़ा सकती है। उसके साथ ही जो, जो बिजली चोरी में जो मुकदमे लिखे गए थे, उसके बाद जो बिल बाकी था उसका भी इस ओटीएस में समाधान निकाला जाएगा और साथ ही अपना बिल जमा कर सकते हैं। तो, तो इसलिए एके शर्मा जो ऊर्जा मंत्री है उन्होंने साफ तौर पर अपील भी की है जनता से कि वो जल्द से जल्द अपना बकाया बिल भी जमा कर लें। कैमरामैन समीर कंकी के साथ शादाब सिद्दीकी, anaadi tv, Lucknow.